करने में?
रूट वर्ड्स का
नहीं नहीं नहीं, ओ नवावरण पूजा। और उसमें आपने वर्णन किया, उसमें खुद पहचान जाओगे कि खुद देवी हो, वैसा ही होता है उसमें।
नहीं, वो एक अलग बात है।
बिल्कुल।
मैं मैं अभी बिल्कुल दूसरी चीज पे बात कर रहा हूँ। मैं क्या कहना चाह रहा हूँ, हमारे यहाँ भाषा के तौर पे रूट वर्ड्स दे रखे हैं। कोई भी भाषा होगी, मतलब दुनिया की कोई सी भी भाषा होगी, उसमें रूट वर्ड्स हैं।
हाँ, वो-
संस्कृत में उसको धातु कहते हैं। ये जो रूट वर्ड्स हैं, इन रूट वर्ड्स को जब हम ध्यान करते हैं तो इसका ओरिजिन किसी भाषा में नहीं लिखा।
हम्म,
आप रूट वर्ड्स को ढूंढेंगे तो हर भाषा रूट वर्ड से स्टार्ट होती है। लैटिन में इसका ये रूट वर्ड है, फ्रेंच में ये है, जर्मन में ये है, ऐसे करके आप हर भाषा को आगे पीछे जब भी देखेंगे उसका तो वो रूट वर्ड से हो पाता है।
Root words.
रूट वर्ड्स का ओरिजिन क्या है ये नहीं पता किसी को भी। ये दुनिया के किसी भी भाषा वैज्ञानिक को ये नहीं पता कि ये रूट वर्ड ओरिजिनेट कैसे हुआ, क्योंकि मुझे आज तक कोई टेक्स्ट ऐसा नहीं मिला जो ये बताए कि रूट वर्ड्स ओरिजिनेट कहाँ से हुए। रूट वर्ड्स में प्रीफिक्स सफिक्स लगाकर वर्ड्स बनते हैं, ये दुनिया में सभी को पता है। ऐसा कोई नहीं है कि जिसने कि बेसिक लैंग्वेज पूरी दुनिया में कोई सी भी पढ़ी हो। तो जब मैंने ये ढूंढना शुरू करा तो मुझे पता चला कि जो मेरा ये नाइन चक्रा सिस्टम जो है, इस नाइन चक्रा में जो अल्फाबेट्स लिखे हैं उसके घूमने से कॉम्बिनेशन में जो वर्ड्स बनते हैं वो रूट वर्ड्स होते हैं, जिनको हम बीज मंत्र की फाइव कैटेगरीज कहते हैं, बीज मंत्र या मंत्र की फाइव कैटेगरीज कहते हैं। And that's how logically structures बने। अब कोई पूरी दुनिया में इसको कैसे एक्सेप्ट करेगा, जबकि आधी दुनिया जो है वो स्पिरिचुअल डोमेन की है, आधी दुनिया नॉन स्पिरिचुअल डोमेन की है। तो जो नॉन स्पिरिचुअल डोमेन की दुनिया है वो दुनिया कैसे इस पूरे सिस्टम में पार्टिसिपेट करेगी? तो for that very reason I realise कि जो नवीन निरुक्त की संरचना नहीं हो पा रही थी वो ये था। तो मैंने अपना जब पहली बार नवीन निरुक्त के तौर पे करना शुरू करा तो मैंने वो पूरा स्ट्रक्चर डिफाइन करा, और उस स्ट्रक्चर को डिफाइन करके जब मैं श्रीयंत्र और इस प्रक्रिया में यूज कर रहा हूं तो आप देख रहे हैं कि जो जो इमेजेस मैं फॉर्म करता जा रहा हूं उसकी एनर्जी बढ़ती जा रही है।
करेक्ट।
एनर्जी जो बढ़ रही है वो इस वजह से है क्योंकि मैं हर स्टेप पे एक लॉजिकल स्ट्रक्चर बना रहा हूं। अगर वो जरा सा भी लॉजिकल नहीं होता, एक भी पॉइंट मिसिंग होता, तो उसकी उतनी एनर्जी नहीं होती।
तो अगर हम पूरे सिस्टम को कहीं से भी कोई भी चेंज कर रहे हैं तो चेंज करने के तौर पे उसकी लैंग्वेज की अंडरस्टैंडिंग बहुत जरूरी होती है। लैंग्वेज कैसे बनती है उसके पूरे स्ट्रक्चर्स की आवश्यकता होती है। तो जब हमारे ये सारी चीजें ऑर्गेनाइज होती हैं तब हमारे कोई पार्ट आता है। Now coming to जो आप अभी बोल रहे थे नवावरण पूजा और वो सारे एस्पेक्ट जो है ना, तो जब हम कोई भी पूजा करते हैं उसमें तीन पार्ट होते हैं।
क्या?
बाय डिफॉल्ट हमारे यहाँ ऑब्जेक्ट, प्रॉपर्टी, एक्शन, रिलेशनशिप, ये चार पार्ट में हमारा हमेशा का डिस्कशन चलता है। ऑब्जेक्ट और प्रॉपर्टी को एक माना जाता है, एक्शन को एक माना जाता है, रिलेशनशिप, तो रिलेशनशिप को कहते हैं ज्ञान कांड।
हम्म,
तो ज्ञान कांड का मतलब होता है जितनी भी रिलेशनशिप्स हैं उनको एक साथ देखना। अब ज्ञान कांड जो है वो तीन पार्ट में बटा होता है फर्दर। एक को कहते हैं सामान्य संबंध, कॉमनैलिटी, एक को कहते हैं स्पेशलिटी, विशेष संबंध, और तीसरे को कहते हैं कॉज एंड इफेक्ट, समवाय संबंध।
हम्म,
तो मेरा प्रत्येक व्यक्ति से एक कॉमन संबंध होगा, एक कुछ चीजों में विशेष संबंध होगा और कुछ चीजों में कॉज एंड इफेक्ट रिलेटेड संबंध होगा। कॉज एंड इफेक्ट संबंध को पकड़ने से हमें चीजों के ऑर्डर पता चलते हैं, कौन पहले आया कौन बाद में आया। तो जब हमारी ये एक्टिविटीज चलती हैं तब हमारे ये प्रोसेस में चेंज आता है। एक्शन पांच प्रकार के होते हैं और ये एक्शन को हम कहते हैं दूसरे प्रकार का पूजन, कर्मकांड। कर्म कहते हैं एक्शन को।
हम्म,
तो मैंने एक बोला ज्ञान कांड, एक बोला कर्मकांड,
कर्मकांड। हम्म।
तीसरा हो गया गुण कांड।
गुणकांड।
जी, इसमें सारी प्रॉपर्टीज रिलेटेड पार्ट होता है। तो जब भी आप पूजा करने बैठते हैं तो आप बोलते हैं ना, भगवान आप कृपालु हो, आप मायालु हो, आप दयालु हो, ये ऐसे करके ये उनके गुण हैं। तो जितने जितने भी गुण जिस व्यक्ति को पता होंगे वो उतने एस्पेक्ट्स में उसको लेकर चलेगा। तो इस प्रकार से हमारे सिस्टम में 24 गुण है, पांच कर्म है और तीन ज्ञान के तौर पर है। तो जब मैं इस स्ट्रक्चर को आइडेंटिफाई करता हूं तो मेरे वाले पूरे मॉडल में, और ये आए कहां से, मतलब हर चीज में मैं ऑर्डर कॉजल ढूंढूंगा ना, तो जो ये आए वो भी सारे के सारे ऑब्जेक्ट प्रॉपर्टी एक्शन रिलेशनशिप जो है ये हमारा एक्सप्रेशन है जो कि स्थूल शरीर, सूक्ष्म शरीर और कारण शरीर से आया। जो कि मैंने कल शेयर करा था ना, वो जो मैट्रिक्स जिसमें हर एक की प्रॉपर्टीज लिखी थी, कॉजल बॉडी में आ, मन, आत्मा, टाइम, डायरेक्शन ऐसे करके लिखा था।
चौबीस तीन और कर्मकांड में क्या है?
कर्मकांड is actions, all actions, five actions होते हैं।
How many? Five, पाँच है।
वो उसमें शीट के अंदर तो लिखे हुए हैं वो, बट एनीवेज हम इसको कर सकते हैं।
हम्म।
तो जैसे मैंने बोला कि मन, आत्मा, काल, दिशा और आकाश, ये मेरे पाँच तत्व हो गए सूक्ष्म शरीर के तौर पे, ओ सॉरी कारण शरीर के तौर पे। फिर उसके बाद मन और आत्मा हट गया और इसमें वायु और अग्नि जुड़ गया। तो वायु और अग्नि के जुड़ने से ये मेरा मॉडल में अनदर दो एट्रीब्यूट जुड़ गए, दो माइनस हो गए, तो ये मेरा सूक्ष्म शरीर बन गया। तो कारण शरीर ने सूक्ष्म शरीर बनाया। फिर इसमें जो है फिर से दो एलिमेंट हट गए और इसमें पृथ्वी और जल दो एलिमेंट बढ़ गए। तो ऐसे करके मेरे टोटल नाइन यूनिक एलिमेंट बने, पांच पांच के तौर पे पंद्रह से मेरी यूनिक बॉडी बनी, जो पांच मेरे ग्रॉस बॉडी, सटल बॉडी और कॉजल बॉडी के थे। हर एक की प्रॉपर्टीज थी। तो पृथ्वी की क्या प्रॉपर्टी है, जल की क्या प्रॉपर्टी है, तो पृथ्वी की तीन प्रॉपर्टी है, जल की तीन प्रॉपर्टी है, वायु की एक प्रॉपर्टी है, अग्नि की एक प्रॉपर्टी है, आकाश की एक प्रॉपर्टी है, दिशा की दो प्रॉपर्टी है, काल की तीन है, मन की चार है, आत्मा की छह है। तो चार और छह दस, तो मेरी कॉजल बॉडी के अंदर टोटल प्रॉपर्टीज कितनी हो गई, सोलह। तो जब मैं ईश्वर को सोलह कला कहता हूं तो वो सोलह कला ये वाली है। फिर उसके बाद जो नेक्स्ट है उसमें कौन कौन सी आ गई, दस माइनस कर दीजिए तो बच गए आपके तीन, दो, पांच और एक छह, सात और एक आठ। आठ कला हो गई मेरी सेकंड डोमेन के अंदर, जिसको मैं सूक्ष्म शरीर कहता हूं। और तीन और तीन छह, सात, आठ, नौ, नौ कला हो गई मेरी ग्रॉस बॉडी की। टोटल यूनिक कला मैं लेकर चलूंगा तो ये चौबीस कला बैठती है। तो ये चौबीस कला मेरी चौबीस प्रॉपर्टी है जिनसे कि मेरे गुण शरीर बनते हैं। पांच मेरे एक्शंस होते हैं। पांच एक्शन कौन कौन से होते हैं? ऊपर लेकर जाना, नीचे लेकर आना, फैलना, सिकुड़ना और हर प्रकार की क्रिया। ये मेरे पांच एक्शंस हो गए। रिलेशनशिप मैं ऑलरेडी बोल ही चुका, सामान्य, विशेष और समवाय।
और ये 24 प्रॉपर्टी बेसिकली नौ ऑब्जेक्ट लेयर्स के तौर पर आती हैं, जिसको कि हम मन, आत्मा वगैरह ये सब कहते हैं। तो दैट्स how ये पूरा स्ट्रक्चर बना हुआ है। तो हमारे इसी स्ट्रक्चर की वजह से हम जो भी पूजा पद्धति और जिस भी एस्पेक्ट को देखते हैं वो इसलिए बन रहा है। अब क्या है कि मैं, जैसे आपने बोला कि मैं नवावरण की पूजा कर रही हूँ, अब नौ घंटे, आप नौ घंटे छोड़िए, नौ हज़ार वर्ष तक पूजा करते रहिए, बट अगर आप स्ट्रक्चर नहीं देखेंगे तो आप उस ईश्वर वाले प्रोसेस को पकड़ ही नहीं पाएँगे। भावना प्रधान हो गई, मैं भगवान का श्रृंगार कर रहा हूँ, वो ठीक है, समझ में आता है, लॉजिकल भी है,
हम्म।
बट जब मैं उसमें साइंटिफिकली कनेक्ट नहीं कर रहा हूँ तो मैं उस पूरी प्रक्रिया को नहीं पकड़ पाऊँगा कभी भी।
फिर?
एंड मेजर पार्ट ये है कि साइंटिफिक डेवलपमेंट तभी होता है जब उसका लॉजिकल स्ट्रक्चर भी साइमल्टेनियसली प्लेस्ड होता है।
हम्म।
कोई भी व्यक्ति एक लेवल के बाद इसलिए देख पाया क्योंकि वो उसमें लॉजिकली चल रहा था। अब मैं अगर एग्जाम्पल दूँ तो मेरा गोत्र है, हम सबका गोत्र होता है, गोत्र का एक ऋषि होता है, ऋषि रिसर्च करता है तभी वो ऋषि होता है। तो अगर मैं रिसर्च ही नहीं करूँगा तो मेरा नाम होगा ही नहीं कभी भी। तो हमारे यहाँ किसी ने फंडामेंटल जो प्रोसेस था उसको रिसर्च बना दिया कि जब तक व्यक्ति रिसर्च नहीं करेगा। और राजा किसको सबसे ज्यादा धन और वो देता था? ऋषि को। तो एज अ रिजल्ट ऋषि राजा के तौर पे, अब राजा जो है ऋषि की फंडिंग करता था, नेट इंपैक्ट ये होता था कि देश में ऋषि बढ़ते थे। ऋषि का मतलब हो गया आस्तिक जनता।
किसका मतलब? ऋषि का मतलब आस्तिक जनता।
ऋषि ऋषि किसको प्रमोट करता था? आस्तिक जनता को प्रमोट करता था, क्योंकि ऋषि खुद भी ईश्वर को ही मानता था ना। अगर वो खुद ईश्वर को नहीं मानेगा तो फिर वो रिसर्च कैसे करेगा?
हम्म। हम्म।
तो पूरा स्ट्रक्चर जो है, जब ब्रिटिशर्स और इन सबको वर्ल्ड वाइड ये समझ में आया तो उन्होंने उसके पैरेलल नास्तिक दर्शन को प्रमोट करना शुरू कर दिया, क्योंकि उनको आस्तिक दर्शन से कोई लाभ नहीं था। उसकी वजह से पूरे सिस्टम में जितनी भी रिसर्च होनी शुरू हुई वो मटेरियलिस्टिक रिसर्च हुई, सोशलिस्टिक रिसर्च नहीं हुई। वो चीज जो कि लोगों को मतलब जैसे हम क्या कहेंगे इसको, जैसे भूख से रिलेटेड रिसर्चेस नहीं आई कि अगर सबकी भूख जो है उसको शांत करने के लिए आप कैसे चीजों को काम करेंगे, वो वाला पार्ट नहीं आया। उसको कॉमर्शियली कंट्रोल करने की रिसर्च बहुत सारी आ गई। सीड रिसर्च है, वर्ल्ड वाइड सीड रिसर्च होती है, बट सीड रिसर्च का कोर जो है वो क्या है कि मैं एक बार इस बीज को डालूं, इससे एक बार ही फसल हो, अगली बार वो बीज ही ना उत्पन्न हो, उन्हें बीज मुझसे दोबारा खरीदना पड़े। तो पूरी दुनिया में सबसे महँगा बिजनेस कौन सा है? सीड रिसर्च का बिजनेस है। क्यों? क्योंकि पूरी दुनिया में सबसे बड़ा बायर भी सीड रिसर्च के तौर पर है। तो हमारे यहाँ जो काम करने की प्रक्रिया थी वो ऋषि प्रधान इसलिए थी क्योंकि राजा ऋषि को फंड करके ऑटोमेटिकली सिस्टम की प्रॉब्लम्स को ही मिनिमाइज कर देता था। अब आपको बीमारी होगी नहीं। आज आपकी प्रॉब्लम क्या है कि जो रिसर्च कम्युनिटी है वो उन चीजों पे रिसर्च कर रही है जो कि लोगों को परेशानी में पैसा दिलवा दे उसको।
हम्म। हम्म।
तो हम पूरी सिचुएशन में सिस्टमैटिक रिसर्च नहीं कर रहे। तो एक टाइम ऐसा आएगा जब ये पूरी जो कम्युनिटी है वो एक स्ट्रक्चर को उखाड़ के फेंक देगी, तब वो टाइम जनरेट होगा इंडिया का कि जिसमें कि स्पिरिचुअलिस्टिक प्रोसेस की रिसर्चेस शुरू होंगी। And it's a global phenomena, मतलब हर जगह एक फंडिंग का नियम चलता है। तो आईआईटीज वगैरह भी वही चीजों की रिसर्च करने में स्टूडेंट्स को लगाते हैं जिसको कि एमआईटी और हार्वर्ड जिसको कि वो मतलब स्टैंपिंग कर देते हैं उसके तौर पे। और एमआईटी वगैरह जितने भी इंस्टीट्यूशंस हैं उनको वहां के Billionaires funding करते हैं।
So true. So true.
तो हमारे स्ट्रक्चर में एक बिलियनेयर जो है वो उसने राजा की जगह ले ली। अब जो उन बिलियनेयर्स को कंट्रोल करेगा, तो जब मैंने इसको स्टडी करा तो आई रियलाइज कि बिलियनेयर भी तो ह्यूमन बीइंग ही है, जब बीमार पड़ेगा तो किसके पास जाएगा?
हम्म।
अपने आप को इन्फेक्शन से बचाने के लिए कमरे में तो बंद कर लेगा। तब मैंने सबसे पहले इसका पढ़ा था, जो ये गूगल का जो ओनर है लैरी पेज, तो लैरी पेज ने जो है अपना वो जेनेटिक टेस्ट कराया था जिसकी वजह से उसको एक हेल्थ इशू हुआ है, तो उसकी पार्किंसन का सबसे ज्यादा प्रोबेबिलिटी था।
हम्म।
तो आरती ने तो सबसे पहले हीलिंग ही पार्किंसन से करनी शुरू करी थी। तो हमने कहा ठीक है, हम जिस रास्ते पे चल रहे हैं चीजें अपने आप ही टर्न अराउंड होंगी, क्योंकि one should patiently wait for his turn. नहीं वेट करेंगे तो ऑब्वियसली कुछ होगा नहीं। तो हम अपनी रिसर्च को ही बढ़ाते जा रहे हैं। तंत्र तंत्र का जो सबसे बड़ा विशेष पार्ट है वो ये, उसका एक सेक्शन ही सिर्फ डिजीज पे बात करता है, लेकिन उसका दूसरा सेक्शन जो है वो ये मानता है कि व्यक्ति के अंदर निर्धनता और मृत्यु ये दोनों रोग है।
निर्धनता और मृत्यु, उसको वो रोग की तरह से ट्रीट करता है। इसलिए तंत्राज तंत्र के पढ़ने से लोग धनवान भी होते हैं और लोगों के पास में वो पावर्स आती हैं जो उनको मृत्यु से बचाती है। तो इस तरीके से हमारा ये स्ट्रक्चर था। एंड नवावरण is phenomenal. मतलब मैंने नवावरण वाले लोग देखे हैं जो नौ नौ दिन तक जो है वो ना खुद सोते हैं ना देवी को सोने देते हैं, और उनकी पूजा वगैरह मैंने देखी है, those are phenomenal. चलिए अपनी पीपीटी पे वापस आते हैं।
तो तंत्र तंत्र में क्योर भी लिखा हुआ है, डिजीज का क्योर भी है।
हाँ पूरा।
अच्छा। पूरा संस्कृत में ही है?
संस्कृत हिंदी दोनों ट्रांसलेशन है।
दोनों।
आजकल मैंने और रमेश जी ने सुबह सुबह उसी को शुरू करा है,
जी, मैं थोड़ा एंड में सुनाई दिया।
पर उसकी रिकॉर्डिंग हम रोज डाल रहे हैं, तो मतलब there is nothing like कि आप उसको नहीं एक्सेस कर सकते।
इसका समय।
अभी दूसरा या तीसरा दिन हुआ है, सो that is available.
ओके।
तो हम कल जो काम कर रहे थे वो डिजीज मैट्रिक्स के ऊपर कर रहे थे। यहाँ पर ये लिखा हुआ है पूरा का पूरा ऑब्जेक्ट प्रॉपर्टी एक्शन रिलेशनशिप से रिलेटेड। ये 24 प्रॉपर्टी जो मैं बता रहा था वो सारी लिखी हुई है यहाँ पे। सो, हम लोग प्राइमरली कल कर रहे थे तंत्र मेरिडियंस के ऊपर, जो मैंने डिटेल शेयर भी कर रखे थे। तो हमने सबसे पहले अपने दोनों हाथों के रिलेटेड एलिमेंट्स को डिफाइन करा। थंब एज स्काई एलिमेंट, तो मैं हाथ के हाथ इसको लिखता भी चलूं ताकि ये
Thumb is sky element, little finger is air,
Right, तो ये मेरा स्काई हो गया थंब,
ring is fire, middle is water, index.
ये आपका हो गया लिटिल रिंग, देन इंडेक्स, ये मिडिल फिंगर। ऐसे करके मैंने अपने दोनों हाथ दोनों पैर, और वो टेक्स्ट आपके पास में है ही, वो मैंने कल व्हाट्सएप पे शेयर कर दिया था, तो उसको ही हम सिर्फ अब जो स्काई है जिसको हमने थंब से कनेक्ट करा उसके लिए हमारा जो बेस बनता है that is head. जो एयर है उसको हम यहाँ पे लंग से कनेक्ट करते हैं, लंग्स एंड रेस्पिरेटरी सिस्टम। जो रिंग फिंगर है इसको हम हार्ट चक्रा से या फिर heart, liver, pancreas, all that. फिर मेरा Which is fire.
which is fire. Hmm.
तो मतलब मैं अगर at any point of time अपने हाथ के अलग-अलग थंब को टारगेट करता हूँ तो हेड रीजन को टच करने का जो सिस्टम है that is for connecting the thumb is addressing the head, connecting the little finger is addressing the lungs and the respiratory system, connecting the ring finger is connecting the heart, liver, pancreas, creation of blood. So all that is connected with my ring finger. The middle finger is everything to do with my Swadhisthana chakra, reproductive system. So that is there. The index finger is connected with Manipur chakra, creation of pran is what the domain is all about. तो अब यहाँ से हमारे को जो है ये बॉडी पार्ट्स का कनेक्शन पता चल रहा है। अब मैंने यहाँ पर लिरी टर्म को लेकर चला मैं। So Liri is my right ear, Liri is left ear, अंग इज जो ये जहाँ माथे पे बिंदी लगाते हैं, आह मेरा मुँह खुलने वाली प्रक्रिया से कनेक्टेड हो गया। ल मेरा मूलाधार चक्र का एनस पॉइंट, श संपूर्ण शरीर विद आत्मा, plus it is also power to do cellular reproduction. अंग is right hand finger joint.
य is left hand finger joint, ण is right foot finger joint, न is left foot finger joint, म इज मन। सो जब मैं इन सारे एट्रीब्यूट्स को आइडेंटिफाई करता हूँ अपने बॉडी के अंदर, तो मेरे दोनों कान, ठीक है जी, ये सब मेरे कौन से पार्ट से कनेक्टेड है? थंब से रिलेटेड प्रोसेस में इसके कनेक्शंस आ जाते हैं। तो ये सारे बॉडी पार्ट्स मेरे मेरिडियंस ने फॉर्म, मेरिडियन फॉर्म हो गई, दोनों अंगूठे हाथ के, दोनों अंगूठे पैर के। अब बाकी जितने भी बॉडी पॉइंट्स हैं ये आपके मेरिडियन के फ्लो को बता रहे हैं। मैं मेरा पॉइंट समझा पाया? तो जब
मेरिडियन के पॉइंट्स, ओके।
मेरिडियन हम कह, कहते किसको है, अगर आप गूगल करेंगे तो meridian is a imaginary system, it is not yet defined. तो मैं मेरिडियन को ऑब्जर्व कैसे करूँ कि मेरे शरीर में कोई चीज फ्लो कर रही है तो कैसे कर रही है? तो मैंने अपने दोनों हाथों के अंगूठे, पैरों के अंगूठे और अपने हेड रीजन के वाइब्रेशन को फील करा, उसके कनेक्शन को ऑब्जर्व करा। तो मैं इसको कैसे बोलूँगा कि भाई मेरे पूरे शरीर के अंदर बहत्तर करोड़ बहत्तर लाख दस हजार दो सौ दो नाड़ियाँ हैं, तो एक बार में ये इतनी नाड़ियाँ एक साथ वाइब्रेट होती हैं, तो मैं वो वाइब्रेशन को ही एक मेरिडियन फ्लो में डालूँगा ना। तो यहाँ से मैं पूरे स्ट्रक्चरिंग को ऑब्जर्व कर रहा हूँ in all the five parts, और फिर उसके फाइनल स्ट्रक्चर को ऑब्जर्व कर रहा हूँ। तो इससे मेरे को पूरे सिस्टम में डिजीज और उसके रिवर्सल के प्रोसेस पता चलते हैं। अब दोनों कान है, दोनों कान लिसनिंग के हिसाब से कनेक्टेड है।
Yeah.
मैंने दोनों कानों के तौर पे ये थंब जो है उसको मसाज करना शुरू कर लिया, अपने पैरों के अंगूठों को मसाज करना शुरू कर दिया, अपने दोनों जो लिटिल फिंगर के जो जॉइंट्स हैं, जॉइंट अंदर का डोमेन हो गया, लिटिल फिंगर बाहर के तौर पर हो गया, तो लिटिल फिंगर का कनेक्शन जो है वो मेरे एयर एलिमेंट से कनेक्ट हो गया। लेकिन लिटिल फिंगर के अंदर के जो टेंडन जॉइंट्स हैं जिसके वो जो, तो ये कब यूज होते हैं, उन यूसेज के अगर कहीं भी डिसऑर्डर्स हैं तो वो एड्रेस हो जाएँगे, तो केवल थंब के हिसाब से। और अगर मैं इसी प्रोसेस को एक्यूप्रेशर और एक्यूपंक्चर के हिसाब से बोलूं तो वो तो क्लियरली कहते हैं consider the thumb as the head.
अच्छा है देना। Consider the thumb as the head, the two fingers as the middle two fingers as the feet, the side two fingers as the hand. तो ये मेरा पूरा शरीर जो है, एक दो तीन चार पांच, ऐसे करके ये पांच पार्ट में आ गया।
हम्म।
तो अब अगर किसी को वेट रिलेटेड प्रॉब्लम है कि ओवर वेट है, तो ये मेरे शरीर का नेवल पॉइंट हो गया जो हाथ का सेंटर है। तो जो सेंटर पॉइंट है उसको मैंने रेगुलर मसाज करना शुरू करा। पैर का जो तलवा जो है उसका सेंटर जो है उसको मसाज करना शुरू करा। मैंने धीरे धीरे चेक करना शुरू करा। रेगुलरली ये एक्टिविटी करने के बाद मेरा वेट रिडक्शन शुरू हो गया। Just by pressing one two, पैर के नीचे का उसी तरह से सेंटर पॉइंट थ्री जिसको मैं नेवल रेशो में डालूंगा, लेफ्ट फीट और अपने पेट का नेवल, इनको कनेक्ट करूंगा और मेरा जो है वेट रिडक्शन के तौर पे वो काम करना शुरू कर देगा। तो मेरे को मेरे मेरिडियंस के तौर पर स्ट्रक्चर्स पता चल रहे हैं और वो स्ट्रक्चर्स को मैं आइडेंटिफाई कर सकता हूं। एक सब्जेक्ट कहलाता है ऑरिकुलोथेरेपी। ऑरिकुलोथेरेपी पूरे कान के अंदर एक पूरी बॉडी को एज्यूम करता है। तो वो कान के अंदर वो बकायदा कौन सी जगह प्रिक होना चाहिए, कौन सी जगह मसाज होना चाहिए, वो करने से वो डिजीज रिवर्सल की बात करता है। So across all the places ये जो नॉलेज है, मैंने कहा ये इन सबके पास में इतनी नॉलेज है और हम तो हिंदुस्तानी है, हमारे पास क्यों नहीं है। तो मैंने कहा ये नॉलेज गई तो हमारे यहाँ से ही है, पर वो कौन से पार्ट से गई, कैसे गई, ये उसका ओरिजिनल स्ट्रक्चर है। इस पार्ट से आप हर चीज को कनेक्ट कर सकते हैं और उसके डेविएशंस को मैप कर सकते हैं। तो मैंने जब मेरिडियन सिस्टम डिजाइन करा, जिसका डिटेल टेक्स्ट मैसेज मैंने आप लोगों के साथ शेयर कर रखा है, उसका बेसिस ही इसी तरीके से था कि मैं कोई पर्टिकुलर बीज मंत्र, अब मान लीजिए मैंने एक बीज मंत्र बनाया, ल आधा ल उसमें लिया, श उसमें लिया, म उसमें लिया, और मैंने एक लक्ष्मी बीज मंत्र बना दिया। अब ये ल यहाँ स्काई एलिमेंट में, श स्काई एलिमेंट में, और ये नीचे म जो है ये भी स्काई एलिमेंट में है। अब मुझे अगर इसी स्काई को ल श क्ष मिल रही म और नीचे ल आधा वैसा वाला ऋषि वाला र ल, एक सेकेंड, सो जब मैंने इस प्रकार से लक्ष्मी और लक्ष्मीनी टर्म को लिखा तो ये दोनों मेरे कान के हिसाब से उस डोमेन को इन्वोक करना शुरू हो गए। तो जब भी मेरे शरीर के अंदर पर्पज रिलेटेड एम्बिगिटी जनरेट होगी तो लक्ष्मी बीज मंत्र यूज करने से मैं अपने किसी भी बॉडी पार्ट को पर्पसफुल बना सकता हूं। किसी व्यक्ति को सुनाई नहीं देता तो वो इन बीज मंत्रों को यूज करेगा और यूज करने के बाद उसके सुनने की पावर वापस आनी शुरू हो जाएगी। किसी को दिखाई नहीं देता, किसी की इम्पोटेंसी रिलेटेड इश्यूज हैं, आप किसी भी चीज को रिवर्स कर सकते हैं। तो मैं जिस एस्पेक्ट को टारगेट करूंगा उसके आगे पीछे उससे रिलेटेड बीज मंत्रों को यूज कर दूंगा। तो हमारे यहाँ ये स्ट्रक्चर का बेस है। अब वो एक एक करके आप लोग वो जरा वो मैसेज वाला शेयर पढ़, पढ़ना शुरू कर दीजिए जो तंत्र मेरिडियन का मैंने शेयर करा था, तो इसी इमेज से मैं आंसर कर दूंगा।
ओके।
कल दो मैसेज मैंने शेयर करे थे, तो एक एक मैसेज करके वो
तंत्र मेरिडियन। कल आपने तंत्र मेरिडियन के ऊपर सिद्धियों के बारे में शेयर किया था और
Elements of uh, meridian fi- fingers, both the hands, thumbs.
हाँ।
दो दो मैसेज दो मैसेज शेयर होंगे। एक में तो अल्फाबेटिकल स्ट्रक्चर्स की डिटेलिंग थी, एक में फंक्शनल स्ट्रक्चर्स की डिटेलिंग थी।
जी।
वो तंत्र मेरिडियन करके ही वो टॉपिक हाईलाइट करा था मैंने।
जी। Yeah, extreme intelligence, uh, leadership skills, uh, and fearlessness are invoked in house with extremely powerful southwest sky element.
नहीं, ये तो तंत्र मेरिडियन का पार्ट नहीं है।
एलिमेंट्स ऑफ मेरिडियन फिंगर उससे चालू होता है।
हाँ, एलिमेंट।
हाँ, अ, पहले उसने उससे चालू होता है elements of meridian fingers, both hand and feet, thumb, sky, brain, share. Listening and thinking skills are triggered along with extreme flexibility of intelligence. Sky meridian connects the right ear, the left ear, nasal cavity, mouth open, ashti, sharir, atma, right hand between finger joints, left hand between finger joints, right foot between finger joints, left foot between finger joints, man, thumb, sky, brain, thumb. और फिर तंत्र
तो अब यहाँ पर मैंने पूरे प्रोसेस में दोनों हाथ, दोनों पैर के थंब और मेरा हेड, इसको मैप कर लिया।
तंत्र मेडिसिन।
मतलब मेरे पास एक दो थंब यहाँ पर हो गए, दो थंब यहाँ पर हो गए, एक मेरा हेड रीजन का हो गया। सो ये मेरे पास टोटल मेरे कोरिलेशंस हो गए। इनको मैंने दोनों कानों से कनेक्ट कर दिया। उसको मैंने जो ये मेरा जो जहाँ मैं माथे पे बिंदी लगाता हूँ उस जगह उसको नेजल कैविटी कहते हैं। ये नेजल कैविटी हमारे प्रोनाउंसिएशन के टाइम पर जो है इस पे इम्पैक्ट होता है। सो अनुस्वार और विसर्ग जो है वो इससे, और आह करता हूं तो मैं मेरा मुंह खुलता है, तो विसर्ग को यूज करने से मेरे माउथ ओपनिंग पे इसका इम्पैक्ट आता है। फिर उसके बाद मेरा जो मूलाधार चक्र है, which is responsible for fearlessness, intelligence, learning, ठीक है। Then it is also gives the power to do cellular reproduction. So all this as a matrix is connected with this approach and process. तो आपने रोज अपने दोनों हाथों के पैरों के अंगूठे को रब करा, मसाज करा, तो आपके लर्निंग एबिलिटीज, इंटेलिजेंस, फियरलेसनेस, इन सब पर उसका फर्क आएगा।
हम्म।
आपने यहाँ पर लक्ष्मी बीज मंत्र को इन्वोक करा और उससे अपने दोनों हाथ और थंब और हेड रीजन को कनेक्ट करके और आपने अपनी थंब रिलेटेड क्लीनिंग करते चले गए, तो आपको उसका फर्क पता चलेगा। तो जो हमारा मुद्राओं का अप्रोच जो है, किसी ने उसके एलिमेंट्स को ही चेंज कर दिया। सो एज अ रिजल्ट हमारे को जितना एनर्जी पता चलना चाहिए था उतना एनर्जी नहीं पता चल रहा था।
बट इस अप्रोच को यूज करने के बाद हमारे को वो स्ट्रक्चर्स में क्लैरिटी आती है, हमारी लॉजिकल इंटरप्रिटेशन इंप्रूव होती है। As a result we'll be in a situation कि हम इस पूरे प्रोसेस को चेक कर सके।
सर हम जो वो कहते हैं कराग्रे वसते लक्ष्मी कर मध्ये सरस्वती करमूले स्थित गौरी, तो वो भी हाथों हाथों को देख के ही करते हैं ना सर, उसका भी इसके साथ कनेक्शन ही होगा फिर।
Govinda.
बेसिकली क्या है, it is a vast subject.
हम्म।
उसकी एप्लीकेशन के बाद आप बता रहे हैं, जैसे कराग्रे वस्तले जो है वो टर्म तब यूज होता है जब व्यक्ति सोकर सुबह सुबह उठता है, उठते ही उसको ये बोलते हैं कि आप अपने हाथ में अपनी भाग्य लक्ष्मी को प्रणाम करो, आगे के हिस्से में ये है, बीच के हिस्से में ये है, पीछे के हिस्से में ये है, इस प्रकार से वो है।
हाँ। अच्छा।
It is a application. मैं अभी सोर्स कोड पे बात कर रहा हूं।
ओके।
एप्लीकेशन मेरे सारे पुराणों में, उपनिषदों में, तंत्र में, हर जगह वो एप्लीकेशन के तौर पे उसके सोर्स कोड दे रखे हैं। बट वो सोर्स कोड का बेसिस क्या है और वो कहां से ओरिजिनेट हो रहा है, मैं उस पार्ट को एड्रेस कर रहा हूं कि मेरे पूरे सब्जेक्ट में जो है वो कोर कहां से ओरिजिनेट हुआ। मैंने मतलब मेरा कहने का पॉइंट ये है, जैसे मैम ने एग्जाम्पल दिया कि मैंने नौ घंटे वो नवावरण का पूजन करा, आपने एक श्लोक बता दिया, बट अगर ये जो स्ट्रक्चर मैं प्रेजेंट कर रहा हूं ये आपको समझ में आ जाए तो आप कोई सा भी टेक्स्ट, कोई सी भी पूजा, उससे अपने आप को कनेक्ट कर सकते हैं। कल को आपको बच्चे ही आपसे पूछें कि जी ये चीज क्या है, तो आप एक तोते की तरह रटी रटाई चीज ना बताकर उनको एक साइंटिफिक जर्नी समझा सके। ऑब्जेक्टिव पूरी एक्सरसाइज का इतना है। हमारे यहाँ हर चीज साइंटिफिक है, इसमें कोई डाउट नहीं है। हमारे यहाँ हर चीज जो साइंटिफिक है उसको एक रिलीजन का नाम दिया, उसमें भी कोई डाउट नहीं है। हमारी जो रिलीजियस प्रैक्टिसेस जो हैं उसमें कितना पार्ट साइंटिफिक है, कितना नॉन साइंटिफिक है, उसमें भी कोई डाउट नहीं है। डाउट तब जनरेट होता है जब कोई व्यक्ति किसी ट्रांसलेशन को मेल ट्रांसलेशन करके उसके पूरे प्रोसेस को खराब कर देता है। फॉर एग्जाम्पल, जैसे मैंने बोला कि तंत्र की जो स्टार्टिंग पार्ट है उसमें मेरे को मल मूत्र मांस मदिरा मैथुन का सेवन करना पड़ेगा, तो किसी ने उस Translation को मेल ट्रांसलेट कर दिया।
Now translate.
अब मैं कैसे उसको जस्टिफाई करूंगा? और मेरी तो बुद्धि कम है, तो मैं तो जब रास्ते पे चला तो मैंने उसको देखना शुरू करा, तो जैसे जैसे मुझे कोई बताता गया तो मैं तो बहुत सारे अघोरियों को जानता हूँ जो कि मुझे शमशान घाट में मिलते हैं और सारा कुछ है, तो मुझे पता चलता है कि किसी भी जगह पर कोई व्यक्ति कोई प्रैक्टिस कर रहा है, वो प्रैक्टिस के लिए उसका कोई भी रीजन हो, but it is a ambiguity,
Mm-hmm.
वो कभी भी किसी भी लाइफ में एक हेल्दी प्रैक्टिस में कन्वर्ट ही नहीं होगा। तो ये जितने भी एस्पेक्ट्स हैं इसको हम अगर समझ के करेंगे तो हमारी अप्रोच चेंज हो जाती है।
एंड हमारा टेक्स्ट भरा पड़ा है।
बहुत अच्छी बात है।
मैं, मेरा एक पार्टी में सबसे पहले मतलब मेरा लेवल टू के अंदर मैं एक पार्ट हमेशा एड्रेस करता हूँ which is being impregnated with thoughts. मैं सोचता ही नहीं, मैं उसको एज it is करता हूँ। जैसे खास तौर पे जो बीइंग इम्प्रेग्नेटेड विद थॉट्स के लिए मैं इसका डिस्क्रिप्शन बोलता हूँ, जो कि विष्णु जी की नाभि कमल से ब्रह्मा जी निकल रहे हैं। तो जब मैं उस इमेज को देखता हूँ तो मैं सबसे पहले कहता हूँ कि it is pure impregnation with thought. आप सोचते ही नहीं कि नाभि कमल जो है वो स्त्री के शरीर में होता है या पुरुष के शरीर में होता है, और वहां पर विष्णु जी का लक्ष्मी जी पैर दबा रही है। पैर दबाओ ठीक है, नहीं दबाओ ठीक है, वो उसमें कोई परेशानी नहीं है। बट क्रिएशन जो है वो विष्णु जी की नाभि के उस ऐसे बॉडी पार्ट को हाईलाइट कर रहे हैं जो महिलाओं में होता है। तो वहां पर या तो कोई हिडन मीनिंग है जो लोगों को नहीं पता, या फिर वहां पे कोई ऐसी प्रक्रिया है जो प्रक्रिया पूरे सिस्टम को ट्रांसफॉर्म कर रही है, बट हमारी जो ट्रांसलेशंस हैं उसकी कमी की वजह से उसका वो साइंटिफिक पार्ट कभी कनेक्ट ही नहीं हो रहा। और मेरे यहाँ बचपन से जैसे ही एक बच्चा एक हिंदू माहौल में, या अब अब तो खैर इंडिया में सब जगह अ आ ई सबसे पहले पढ़ाया जाता है, तो वो क्यों पढ़ाया जाता है, उसकी रेलेवेंस क्या है? क्या वो सिंपल भाषा है या ये अपने आप में एक साइंटिफिक सिस्टम है? ऑब्जेक्टिव पूरे एक्सरसाइज का वो वाला है। मैं एक स्ट्रक्चर में कुछ अल्फाबेट्स को प्लेस करता हूं तो आप बोलते हो कि मेरे को यहाँ पर महालक्ष्मी खड़ी दिख रही है। मैं वो स्ट्रक्चर को चेंज करता हूं तो आप कहते हो यहाँ बैठी हुई दिख रही है। तो मैंने तो सिंपल अल्फाबेट को ही इन्वोक करा ना, मैंने तो कोई और चीज इन्वोक नहीं करी, बट वो अल्फाबेट का इन्वोकेशन जो है वो डिवाइन कनेक्शंस को रिप्रेजेंट करने लग गया। अभी थोड़ी देर पहले तो बच्चा उस कनेक्शन को जानने के बावजूद वो पढ़ता भी नहीं था। यहाँ मैं डिवाइन पावर्स भी उस अ आ ई से जनरेट कर दे रहा हूँ किसी भी व्यक्ति के अंदर। किसी की बीमारी कहीं से भी बैठकर ठीक कर सकता हूँ। मैं यहाँ बैठा हूँ, आप अमेरिका, जर्मनी, दुनिया के किसी भी देश में बैठे हो, यहाँ बैठे बैठे मैं इन्हीं संस्कृत के वर्णों की ऊर्जा उठाकर डालकर उसको ट्रांसफॉर्म कर देता हूँ। अब आप सोचिए कि कल को जो है मैंने दो पांच हजार लोग इस बात पर ट्रेन कर दिए और उन्होंने जो है देश दुनिया में होने वाले दो पांच हजार ही ऑर्गन ट्रांसप्लांट को रोक दिया, तो मैंने कितनी बड़ी आई के थ्रू कितनी बड़े फाइनेंशियल सिस्टम को ऑब्स्ट्रक्ट कर दिया।
हम्म।
हिंदुस्तान में सिर्फ अकेले हिंदुस्तान के अंदर जो ऑर्गन ट्रांसप्लांट का जो बिजनेस जो है that is twenty five thousand crore. और ये मैं आपको पाँच साल पुराना प्री कोविड का डेटा बता रहा हूँ। प्री कोविड और पोस्ट कोविड में at least three to five times का फर्क आ गया। मतलब जो कोविड से पहले पच्चीस हजार करोड़ था वो अब एक लाख करोड़ का मार्केट हो गया। तो मैं सिंपल अ आ ई से एक लाख करोड़ रुपए साल का मार्केट ही ऑब्स्ट्रक्ट कर देता हूँ। तो ऐसा नहीं है कि ये एक दिन में हो जाएगा या एक बार में हो जाएगा। It is a scientific process. अगर हम अपने सिस्टम को रिसर्च नहीं करेंगे तो हमें वो चीज पकड़ में ही नहीं आएगी। और मेरा वो टारगेट भी नहीं है, मेरा टारगेट तो सिर्फ इकतीस दिसंबर से पहले डायबिटीज फ्री कंट्री देखने के हिसाब से है कि मैं उस टारगेट को कितने ऑर्गेनाइज तरह से काम कर सकता हूँ, because पैंतीस करोड़ लोग बताए जा रहे हैं। अब पैंतीस करोड़ लोग अगर मेल न्यूट्रिशन में हो गए, वो पैंतीस करोड़ लोग जब बाकी बच्चों को पैदा कर रहे हैं, उनकी जो प्रेगनेंसी अप्रोच है उस टाइम पर, तो वो नरिशमेंट न्यूट्रिशन जो है वो पूरी जनरेशंस के बाद तक चलेगा। यानी अगर मैंने अब की बार इस डायबिटीज रिलेटेड प्रोसेस को इंप्लीमेंट करके दिखा दिया तो मैं पूरे आने वाले जनरेशंस के जितने भी बच्चे होंगे, उनके भी बच्चे होंगे, वो सभी डायबिटीज फ्री होना शुरू हो जाएँगे। कितना बड़ा मार्केट है जिसके तौर पे आप सोच भी नहीं सकते, उतने ट्रिलियन डॉलर के मार्केट की बात कर रहा हूँ सिंपल अ आ ई पढ़ाने से। तो कहीं ना कहीं मुझे मेरे स्ट्रक्चर्ड अप्रोच को ही देखना पड़ेगा। अगर मैं संस्कृत के श्लोक ही बार बार बोलता रहूँगा तो ये पूरी दुनिया पिछले हजार साल से संस्कृत के श्लोक ही बोल रही है, कोई कहीं नहीं पहुँचा,
हम्म।
कोई कहीं नहीं पहुँचा। वो संस्कृत के श्लोक एज it is, मैं बीएमएस फ्रेटर्निटी के पास जाता हूँ, वो तुरंत ही जो है कोई ना कोई एक व्यक्ति वो कोई ना कोई संस्कृत का श्लोक बोलना शुरू कर देता है। मैंने कहा जी इसके रेलेवेंस क्या है,
हम्म। हम्म।
तो रेलेवेंस नहीं पता। प्रॉब्लम रेलेवेंस के स्ट्रक्चरिंग की है।
हम्म।
एक दफे ये रेलेवेंट स्ट्रक्चरिंग इन्वोक हो गई तब आपको कोई भी नहीं रोक सकता, क्योंकि हर एक व्यक्ति जब चाहेगा तब अपने भीतर काली, लक्ष्मी, दुर्गा, जिसको चाहे इसको इन्वोक करो, स्ट्रक्चरिंग पता चल गई आपको। और जो भी इन्वोक हो गया उसके बाद मजाल है कोई किसी के सामने रुक भी जाए। So that is what I am trying to highlight. चलिए नेक्स्ट पे आते हैं। Next element is little finger. So air element, Responsible for respiratory system, lungs वगैरह जो बॉडी पार्ट्स हैं उसके तौर पे। Plus it is connected with little finger of both hands and feet. इस कनेक्शन को हमें अपने भीतर इन्वोक करना है और इसमें हम कोई भी बीज मंत्र को लेकर चलते हैं। प्रिफरेबली मैं यहाँ पर गायत्री महामृत्युंजय बीज मंत्र को बोलता हूँ,
से मिडिल फिंगर नहीं,
लिटिल फिंगर।
Little finger.
तो गायत्री महामृत्युंजय मंत्र जो है उसको मैं यहाँ पर इन्वोक करता हूँ। गायत्री में ज्ञत्री, श्वत्री और सर्वज्ञ, इन तीनों की कंप्लीट फॉर्म जो है वो इसमें पता चलती है। तो मैं इसको लिखूंगा तो कैसे, ज्ञ त श्री, ये मेरा इसका एक पार्ट आता है। और महामृत्युंजय में ह्रौम अंजुम शाह, तो वो उसके दूसरे पार्ट आते हैं। तोमर लयशक्षरों अंजुम और सौ। तो ऐसे करके मैं एक बीज मंत्र बनाता हूँ, वो मैंने शेयर कर दूंगा अगर इनकेस नहीं है तो आगे आएगा भी। तो वो बीज मंत्र को मैंने अपने दोनों लिटिल फिंगर, हाथ और पैर की, और अपने लंग्स को इससे कनेक्ट करा, और कनेक्ट करते ही मैंने वो बीज मंत्र को इन्वोक करके अपने लंग्स को ही क्लीन करना शुरू करा। तो मेरे लंग्स क्लीन होना शुरू हो गए। तो जितना भी कफ मेरे लंग्स के अंदर उसको ब्लॉक कर रहा है उसको मैंने क्लीन करा और उसको डायरेक्शन दी कि ये जो फिंगर्स डायरेक्ट कर रही हैं वो उस कफ या accumulation of tar in my lungs वो एक्सक्रीटरी सिस्टम के थ्रू इस बॉडी से बाहर निकल जाए। And that's how we are directing the entire वो। अब इसके जो बॉडी पार्ट्स हैं जो इससे कनेक्ट होते हैं वो अगेन जहां ब्राह्मण की चोटी होती है उस जगह को हम लेके चलते हैं। मुख व्रत, पूरा मुंह जो खुलता है उसके तौर पे आ करते हैं, ये, ये वाली मसल्स जो है इनको ये करते हैं। तो बहुत सारे लोग ऐसे होते हैं जो पान मसाला खाते हैं, उनका मुंह ही खुलना बंद हो जाता है, लिमिटेड ओपनिंग के तौर पे वो हो जाता है। तो वो आ जो साउंड है वही उनकी ऑब्स्ट्रक्ट हो जाती है। फिर हाँ मेरा लंग्स और थ्रोट चक्रा हो जाता है।
श मेरा मज्जा के लिए टर्म यूज होता है। क मेरा राइट शोल्डर, लेफ्ट शोल्डर च, ट is right thigh and hip joint, त is left thigh and hip joint, प is back. अब ये जितने भी हैं एयर एलिमेंट का जो मेजर एरिया होता है वो शरीर में किसी भी प्रकार के पेन को एड्रेस करता है। अगर आपको किसी भी बॉडी पार्ट में दर्द हो रहा है, इसका मतलब है आपका एयर एलिमेंट जो है वो कुपित है। इस एयर एलिमेंट को एड्रेस करते ही ये पेन अपने आप ही सबसाइड हो जाता है। तो बहुत सारे जो खासतौर पे महिलाओं को क्या होता है, फ्रोजन शोल्डर की प्रॉब्लम हो जाती है, क्योंकि ये ज्यादातर पोस्चर्स डिफाइंड होते हैं।
हम्म।
तो वो जो फ्रोजन शोल्डर्स हैं वो रिवर्स होना शुरू हो जाते हैं जस्ट बाय एड्रेसिंग के दोनों शोल्डर्स को, क और च को श्रीम कम श्रीम श्रीम चम श्रीम ऐसे करके आप ध्यान करते हैं और वो आपके एड्रेस हो जाते हैं।
कैसे?
आप अपनी लिटिल फिंगर को मसाज करना शुरू कर देते हैं दोनों हाथों की और दोनों पैरों की, तो भी ये पेन सबसाइड होना शुरू हो जाता है। तो ये जो मेरे बॉडी पार्ट्स हैं इनको मैं इस फिंगर और मंत्र के बेसिस पर ये एड्रेस कर सकता हूँ। तो मैंने यहाँ पर एक बीज मंत्र बनाया कि जो एयर एलिमेंट से रिलेटेड है, उसमें मैंने लिखा लशक्ष ही। ये मैंने एक बीज मंत्र बना लिया, लशक्षी। तो जैसे लक्ष्मी लिखता हूं, लक्ष्मी में लास्ट में म होता है, इधर में माँ ना करके मैं इसको उस चक्रा के साउंड से कनेक्ट कर दूं, तो it is giving purpose to that body part. और जैसे ही मैं उस पर्पस को करता हूं, इमीडिएटली वो बॉडी पार्ट्स की फंक्शनिंग रिवर्स हो जाती है। अब why I am saying this is purpose has everything to do with intelligence. तो मेरे यहाँ आज जो बीमारियां चल रही हैं वो चल रही हैं ऑटो इम्यून डिसऑर्डर्स, जिसका मेडिकल साइंस के पास कोई ट्रीटमेंट नहीं है। और वो इसको, इस पॉसिबिलिटी को भी नहीं चेक करते। उनके पास पेशेंट आता है, बोले जी मेरी लिवर काम नहीं कर रहा, हाँ जी आपका S G P T S G O T बदला हुआ है, वो उसके तौर पे बात करते हैं, एंड वन फाइन मॉर्निंग वो लिवर ट्रांसप्लांट कर देते हैं उस पेशेंट का। तो जो नहीं मरता वो भी मरना शुरू हो जाता है।
हम्म। <laughs>
सो ऑटो इम्यून, उसकी एक्चुअल प्रॉब्लम जो है वो ऑटो इम्यून डिसऑर्डर है कि जो लिवर का जो सॉफ्टवेयर है वो करप्ट हो गया है। तो जब हम किसी भी चीज में पर्पस को आइडेंटिफाई करते हैं तो हमारे को पता चलता है ना ऑटो इम्यून डिसऑर्डर का स्पेक्ट्रम बहुत बड़ा है। तो एक पर्टिकुलर बॉडी पार्ट को सिंपल फिंगर्स में इन्वोक करके, उस बीज मंत्र को इन्वोक करके जब मैं उस पूरे पार्ट को क्लीन करता हूं, मेरी सारी ट्रांसफॉर्मेशन होनी शुरू हो जाती है। उस ट्रांसफॉर्मेशन को मुझे नेक्स्ट लेवल पे कनेक्ट करना है, तो ताकि ये जितनी भी बीमारियां और इससे रिलेटेड पार्ट जो है, thank you, वो हो जाए।
तो प्रकृति में ऐसा हो सकता है या इस शरीर में ही होता है कि चलो हम अ, बाहर की हवा, बाहर का आपने हवन में बोला कि अग्नि तत्व को जागृत करने में अ, इसका इन्वोक करते हैं, तो हवा में भी हो सकता है, अ, प्रकृति के साथ भी अ, अपने।
ऐसे मैंने आप सर फील कर सकते हैं हर हर एक्टिविटी को। एयर की इंटेलिजेंस आप अपनी लिटिल फिंगर पे फील कर सकते हैं, अपने शोल्डर्स पे, थाई एंड हिप जॉइंट के ऊपर उसको फील कर सकते हैं।
हम्म।
तो जब आप उसको फील करते हैं तब आपको वो पता चलता है कि ये पूरे स्ट्रक्चर में क्या-क्या चीजें कैसे हो रही हैं। मैं इसको इंटेलिजेंस रिलेटेड प्रोसेस पे इसलिए हाईलाइट कर रहा हूं because uh, हमारी तीन बॉडी है, gross body, subtle body, causal body. But क्या वो सटल बॉडी के करप्ट होने पर उसको ठीक करने की कोई प्रक्रिया है? फॉर एग्जाम्पल हमारे यहाँ डिफेंस में फौजी जो है सियाचिन ग्लेशियर में जॉब कर रहा है, एक्सट्रीम माइनस पंद्रह डिग्री, माइनस तीस डिग्री इस टेम्परेचर जोन में जाना है।
हम्म।
तो जब उनको उस एक्सट्रीम टेम्परेचर जोन में जाना है तो उनको जब उनका सटल बॉडी और ग्रॉस बॉडी दोनों ही इम्पैक्ट हो गए, क्या आपको पता चल रहा है कि इसकी सोचने समझने की शक्ति में फर्क आ गया, इसकी फिजिकल एक्टिविटी में फर्क आ गया, तो उस सिचुएशन में उसको ठीक कौन करेगा? एलोपैथी में तो कोई ऐसी भी दवाई नहीं है जो ताकत देती हो, ताकत बढ़ाती हो। ढूंढते वो बहुत सारी चीजें हैं, but end of the day they end up only creating steroids.
हम्म।
और स्टेरॉइड्स का भी अपना एडिक्टिव बिहेवियर है, जब तक ले रहे हैं तब तक वो वैसा दिख रहा है, जैसे ही लेना बंद करते हैं विड्रॉल सिम्टम आ जाते हैं। तो मैंने जब ये पूरे प्रोसेस को स्टडी करा था तो मुझे सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट जो पता चला वो ये था कि जैसे ब्लड प्रेशर के लिए आयुर्वेद में दवाई है सर्पगंधावटी, होम्योपैथी में दवाई है सर्पेंटिना राउल्फिना, और एलोपैथी की दवाई थी सर्पेंटॉल।
हम्म।
अब ये तीनों जगह पे सरपेंट टर्म कॉमन है, एक में उसको सर्प कह रहे हैं, एक में सर्पेंटीना कह रहे हैं, एक में सर्पेंटॉल कह रहे हैं।
हम्म।
जब ये तीनों दवाइयों को देखा गया तो ये पता चला कि सरपेंट टर्म अगर कॉमन है तो तीनों पैथी में डिफरेंस क्या है। बड़ा सिंपल सा डिफरेंस था। सर्पेंटॉल जो है वो एडिक्टिव बिहेवियर जनरेट करती थी, मतलब कि जैसे ही आपने सर्पेंटॉल लगातार लेने के बाद उसको बंद करा वो विड्रॉल सिम्टम्स जनरेट करती थी। वेरे सर्पगंधावटी और सर्पेंटीना राउल्फिना जो होम्योपैथी में जो आती है टर्म, वो उनके कोई विड्रॉल सिम्टम नहीं थे कि जैसे ही बंद करा बीमारी फिर से आ गई, वो रीअकरेंस वाला पार्ट नहीं था। विच मेड अस रियलाइज कि कहीं ना कहीं, और उसके बाद फिर सर्पेंटॉल बैन भी हो गई थी। I don't know, India में वो अभी थोड़े टाइम पहले ही हुई है, बट यूएस वगैरह में तो बहुत पहले बैन हो गई थी। तो मैं तो यूएस मार्केट को बहुत ज्यादा टाइम टू टाइम ऑब्जर्व करता रहता हूँ, कुछ डॉक्टर्स फ्रेंड्स और जानकार भी हैं तो उनकी वजह से भी। तो मतलब मेरे पास में 2014 में इंफॉर्मेशन आया था that globally it is death of antibiotics. तो जो वेस्टर्न सिस्टम था उसने 2014-15 तक एंटीबायोटिक इस्तेमाल करी थी, उसके बाद उन्होंने वो पूरा यूसेज और प्रोसेस को कम करते चले गए। आज मैं ऑस्ट्रेलिया में सुनता हूँ कि किसी को बुखार हो गया तो 2-3 दिन तक उसे अस्पताल में रखेंगे, लेकिन उसे जो है फीवर वाली दवाइयां नहीं देंगे। क्यों? क्योंकि उसकी बॉडी नेचुरली अपने आप को इम्यून सिस्टम से ग्रो करे। इंडिया में तो ऐसा कुछ होता ही नहीं है, आदमी डॉक्टर के पास तक नहीं जाता, तुरंत ही 2 पैरासीटामोल फांकी और काम पे चालू हो गया।
हम्म बैड।
तो एज अ रिजल्ट अगर एक बार एक ऐसा वायरस जनरेट हो गया जो एंटीबायोटिक्स के इम्पैक्ट को ही काउंटर कर देता है, तो उस सिचुएशन से डरते हुए लोगों ने ये बोला कि अब हमारे को इसके आगे एंटीबायोटिक्स यूज नहीं करनी है। तो आप पढ़ेंगे तो there are hundreds of article on death of antibiotics in 2014-15 में ये बहुत बहुत स्ट्रॉन्ग कॉन्सेप्ट चला था बिटवीन डॉक्टर्स। तो कहने का मकसद यह है कि धीरे धीरे गलती से भी अगर एक ऐसा वायरस जनरेट हो गया जिसपे एंटीबायोटिक्स ने काम करना बंद कर दिया, तो हमारे अपने सिस्टम में क्या उसका सॉल्यूशन है? ये तो हाथ खड़े कर देंगे कि भाई it is we are not able to control. जैसे कोविड के टाइम पे हुआ तो पूरी एलोपैथी कम्युनिटी ने कंट्रोल के तौर पे वो छोड़ दिया, और आज तक हम उसके रिपरकशन देख रहे हैं कि किसी के कोई भी वायरल वो हुक्म क्या कहते हैं वो हार्ट फेलियर जो अभी रिसेंटली हो रहा है वो ग्लोबली सबसे ज्यादा ट्रेंड कर रहा था एज अ टॉपिक। बैठे बिठाए आदमी डाइनिंग टेबल पे बैठा हुआ है, कार्डियक अरेस्ट हुआ और खत्म। क्यों हुआ? क्योंकि एक कफ का पैच जो है वो लंग से हार्ट के बीच में गया, ब्लॉक हुआ, या तो पैरालिसिस स्ट्रोक हुआ या हार्ट स्ट्रोक हुआ और व्यक्ति मर गया। And it was all side effects of the vaccine.
तो प्लस और माइनस के हिसाब से बिना लंबी स्टडी के चीज रिलीज कर दी गई, क्योंकि एक ग्लोबल वो था कि भाई जितने बचेंगे उतने तो बच जाएँगे, पर जितने बच रहे हैं उनके अंदर कितनी कॉम्प्लिकेशन जनरेट हो रही है इसके हिसाब से कोई पार्ट नहीं है। तो मैं एक ऑल्टरनेटिव मैकेनिज्म शेयर कर रहा हूँ, जिस ऑल्टरनेटिव मैकेनिज्म को यूज करके आप उस सिचुएशन में अपने आप को बचा सकते हैं जिस सिचुएशन में मेडिकल साइंस आपको कह दे कि नहीं, we are not in a situation to handle this. तो मैं इस प्रोग्राम को इसलिए बता रहा हूं और मैं लगातार टेस्टिमोनियल्स भी इसलिए शेयर करता हूं सो that कि अगर कोई व्यक्ति हील होता है वो अपना टेस्टिमोनियल दे कि मैंने उस कॉम्प्लेक्स एनवायरनमेंट को रिवर्स करा
Absolutely.
without taking any medicine, without doing any exercise, just by distance healing. तो मैं वो डिस्टेंस हीलिंग कैसे करता हूं, मतलब करती तो आरती है, हर चीज मैं नहीं करता, लेकिन उसका जो थ्योरेटिकल स्ट्रक्चर है वो मैं लोगों से कनेक्ट कर रहा हूं, because once this knowledge becomes scalable तो हम बहुत सारी प्रॉब्लम्स को रिवर्स कर सकते हैं। तो that's the intent behind the doing this program.
So true. Very nice.
Next element पे आते हैं, फायर। फायर में हमारी ring finger, both hands and feet, and its connection with heart, liver, pancreas, creation of blood, and cellular reproduction. All this is connected with my ring finger. अब इसको हम left eye, right eye, left temple, right temple, temple कहते हैं कनपट्टी को,
Hmm.
तो left temple, left temple, right temple, वो उसके तौर पे ई ई ए आई।
यह मेरा अनाहत चक्रा, षटकोण का श मेरा पावर ऑफ सेलुलर रिप्रोडक्शन, और ये वीर्य के तौर पे भी आता है। जैसे एक मेडिकल साइंस में एक बीमारी होती है जिसमें स्पर्म काउंट जीरो हो जाता है किसी भी व्यक्ति का, तो आयुर्वेद में ऐसी कोई दवाई नहीं है जो किसी भी व्यक्ति को जिसका स्पर्म काउंट जीरो है उसको बढ़ा सके,
अच्छा, नहीं है।
कोई भी दवाई नहीं है। अगर लो स्पर्म काउंट है उसको हाई करने के लिए बहुत सारी दवाइयां हैं, जैसे योगेंद्रस, जैसे मैं, it is my favourite medicine to prescribe to anyone, ये उसका जो है मेजर इंपैक्ट होता है कि वो शरीर के अंदर जो है स्पर्म काउंट को बढ़ा देती है, किसी को कितना भी उसके दिक्कत हो। लेकिन जीरो अगर है तो वो जीरो को वन नहीं कर सकती। मंत्र चिकित्सा एक ऐसी डोमेन है जिसमें कि आप ये षटकोण के श को जो है आप शुई बीज मंत्र से षटकोण के श को यूज करना शुरू कर दीजिए और आप इसको देखेंगे कि ये एकदम से जो है, या सिर्फ शम ही लिखना शुरू कर दें षटकोण के श के तौर पे, it acts phenomenally. सिर्फ शम षटकोण के श को लिखना शुरू करते हैं तो उस व्यक्ति का स्पर्म काउंट धीरे धीरे जीरो से बढ़ना शुरू हो जाता है। तो मैंने तो बहुत सारी जगह पे इसके एक्सपेरिमेंट करके देखे, जैसे फॉर एग्जांपल वेरिको वेन्स की चैलेंज था, तो वेरिको वेरिको वेन्स में नीले नीले गुच्छे बन जाते थे, अब वो ब्लॉकेज हो जाती थी। अब वो लैब टेस्ट कराने गए तो लेवल टू करके उन्होंने वेरिको वेन्स का डिस्टर्बेंस बता दिया हमने, और डॉक्टर ने बोला देखो अब बहुत ज्यादा उम्मीद नहीं करना, क्योंकि उसका वेरिको वेन्स रिप्रोडक्टिव ऑर्गन्स के अराउंड बन गया था। तो डॉक्टर ने बोला देखो सर्जरी इसका एकमात्र तरीका है, बट सर्जरी के बाद भी बहुत ज्यादा उम्मीद मत करना। वो बेचारा आत्महत्या करने चला गया। उसको घर वालों ने बोला कि, बोला जी मेरी अभी शादी हुई है, एक छोटी बेटी है एक साल डेढ़ साल की, मैं क्या करूंगा अगर मैं बिल्कुल ही मेरे रिप्रोडक्टिव ऑर्गन्स ही काम नहीं करेंगे तो। अब अगर आप कोई सॉल्यूशन नहीं दे रहे किसी व्यक्ति को तो उसकी लाइफ में कितनी प्रॉब्लम्स हो सकती हैं। आरती ने पंद्रह दिन हीलिंग करी, उसका जो है वो पंद्रह दिन बाद जब उसने दोबारा लैब टेस्ट कराया तो उसकी प्रॉब्लम जो है वो रिजॉल्व हो गई। तो अब वो जो जॉय था, जॉय ऑफ लिविंग, वो अगेन बैक टू नॉर्मल था। तो जब हम किसी व्यक्ति को देखते हैं जिसका किसी भी रीजन से कोई एक पार्ट होता है तो वो प्रॉब्लम है। अब इसमें ध्यान रखने का पार्ट कैसे है, मैं अभी एक वो नई मूवी आई थी खेल खेल में, उसको देख रहा था, तो अभी रिसेंट ही थी, अक्षय कुमार की मूवी थी। तो उसमें जो है सबकी एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर से रिलेटेड कहानियां वो उसमें थी, जो वाइफ को पता चल जाता है लड़ाई झगड़ा होता है। तो मैंने कहा कि मैंने कहा यार अगर किसी व्यक्ति को इम्पोटेंसी ना हो, लेकिन उसकी डिजीज जो है इस लेवल पर हो कि वो जो है करप्ट ना हो। अब किसी को अगर स्पर्म काउंट बहुत ज्यादा हाई हो जाएगा तो वो हर जगह उसके हिसाब से सोचेगा, उसकी अप्रोच में चेंज होगा। तो मर्यादा एक पार्ट हो गया और डिजीज जो है वो उसका जो एस्पेक्ट है वो तो किसी आदमी का तलाक ही इसलिए हो रहा है क्योंकि भाई वो उसका जो है नॉर्मल सिस्टम ज्यादा है। तो डिजीज जो है मैंने उसके ऐसे ऐसे एस्पेक्ट देखे, मतलब जैसे कोई डिवाइन प्रोसेस में आपसे खुद ही इंटरेक्ट करता हो, तो मैंने एक
अब सम्यक भाव में राइट।
जैसे मेरे को क्या हुआ, मैंने शायद पहले भी बोला था, मुझे एक दफा साइनस की प्रॉब्लम हो गई, तो मेरी राइट नॉस्ट्रल बंद हो गया, लेफ्ट नॉस्ट्रल से शुरू हो गया।
हम्म एक बाजू बंद था। राइट।
एक दिन छींक आई तो छींक आने के बाद वो क्लियर हो गया पूरा कैविट जो पार्ट था, बड़ा डर्टी सा ब्लड वगैरह भी निकला अजीब से तरीके का। बट उस दिन के बाद मेरा राइट नॉस्ट्रल और लेफ्ट नॉस्ट्रल दोनों चलने शुरू हो गए।
हम्म।
सो आई रियलाइज कि मैंने इतने दिन तक जो भी एनालिसिस करा वो एनालिसिस इसीलिए कर पाया कि मेरा कफ जो है वो उस उसको किसी ने कंट्रोल कर दिया। तो डिवाइन अगर कोई चीज कर रहा है, अब मैं कफ को बोलूं नहीं कफ तो बहुत खराब होता है, कफ से बहुत प्रॉब्लम होती है, no, it helps you in certain aspect. तो आपकी डिजीजेस के अंदर भी आपकी लाइफ के सॉल्यूशंस छिपे हुए हैं, बट अगर आप उसको सिर्फ खराब ही मानते रहेंगे, प्रॉब्लम तो हर चीज की रिजॉल्व हो सकती है, बट प्रॉब्लम जो है, जैसे आज हम कर रहे थे कि वाराही क्रोध की अधिष्ठात्री है, ये वाली देवी इसकी अधिष्ठात्री है, तो वो, वो जो एस्पेक्ट ऑफ डिजीजेस जो है वो डाइटीज से कनेक्टेड नहीं है, डाइटीज उसके बैलेंस से क्रिएटेड कनेक्टेड है। तो हम अपने एस्पेक्ट्स को ढंग से आइडेंटिफाई नहीं कर रहे, इसलिए हमारे को प्रॉब्लम हो रही है। हम हर चीज को तो गुड और बैड और ये तो बहुत खराब होता है, मतलब हम जब छोटे थे तब एक वो, वो चलता था कि वो मदर्स फीड नहीं देना चाहिए, वो बच्चों के इम्यून सिस्टम को खराब करता है। पंद्रह साल वो प्रक्रिया चली, पंद्रह साल बाद नेक्स्ट प्रक्रिया क्या आ गई, मदर्स फीड तो कंपलसरी है, जरूर देनी चाहिए।
ब्रेस्ट मिल्क।
तो धीरे धीरे अब जिस बच्चे की मदर ने वो डॉक्टर की बात सुनकर नहीं फीड कराया, उसकी जनरेशन में वीकनेस आ गई। तो प्रोसेस में चैलेंजेस है। जबकि हमारे टाइम पर, मतलब we were very fortunate कि हमारे पास गुरुजी जैसा एक व्यक्ति रहा जो कि हमें सौ साल की इंफॉर्मेशन शेयर करके दे रहे थे कि भाई मैंने ये इतने टाइम से स्टडी करा है, मेरे हिसाब से ये चीज गलत है। And he was very very scientific, जबकि उनको मंत्र और सारी प्रक्रियाएं अच्छी तरह पता थी, बट उन्होंने अगर कोई बीमारी के बारे में पढ़ा तो उसके सारे साइंटिफिक डिस्क्रिप्शंस वो शेयर करते थे। तो उनको कहना था कि एक व्यक्ति को अपनी संतान को साढ़े तीन साल मिनिमम मदर्स फीड देना चाहिए, साढ़े तीन साल।
वाओ।
तो बोले अगर ऐसा होता है तो व्यक्ति के अंदर मतलब 40 साल की उम्र के बाद भी हार्ट प्रॉब्लम्स नहीं आते। तो छोटे छोटे पॉइंट्स के अंदर इतने सारे एस्पेक्ट थे जो मैं नहीं पता थे। नेक्स्ट आते हैं, इसका जो बॉडी पार्ट है वो है ख से रिलेटेड। ख इज कोहनी, एल्बो। तो राइट लेफ्ट, फिर knee joints right left and pancreas. तो ये सारे के सारे जो है इनकी मेरिडियंस को जब मैं आइडेंटिफाई करूँगा तो मैं दोनों हाथों की रिंग फिंगर को देखूँगा, अपने हार्ट को देखूँगा, पैरों की रिंग फिंगर को देखूँगा, और इन सब जगह पर मैं, मान लीजिए मुझे यहाँ पर बीज मंत्र कोई डालना है तो मैं यम बीज की वजह से उसको लक्ष्य ही बोल दूँगा। तो लक्ष्य ही करते ही मेरे इसमें ये पूरा चक्रा जो है वो रिवाइव होता है। इसके लास्ट अल्फाबेट को आप हर जगह यूज कर सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल लक्षई, लशी, लक्ष्मी, छी, ये लास्ट अल्फाबेट जो है, जैसे लक्ष्य टर्म मैंने लिखा है, इसी तरह से आप इसको रिप्लेस कर सकते हैं। मैंने इसी बेसिस पे 700 बीज मंत्र जो है उसको बनाया था कॉम्बिनेशंस के तौर पे, विच वाज फिनोमिनल एनर्जी। तो जैसे ही हमारे बॉडी पार्ट्स के अंदर फिनोमिनल एनर्जीज जनरेट होती हैं, इमीडिएटली हमारा जो एस्पेक्ट ऑफ फंक्शनिंग है उसमें फर्क आता है। ठीक है जी, तो आज इसको इतना ही करेंगे, बाकी कल करेंगे, वरना थ्योरी बहुत ज्यादा हो जाएगी। तो वैसे भी ऑलमोस्ट थोड़ा ही बचा है, बट प्रैक्टिकल भी इसमें डिस्कशंस की बहुत जरूरत है, because इससे आपको जो है बेसिस ऑफ डिजीज और डिजीज को कैसे हिट करना है। बाकी तो हम सारी चीजें एक ऐसे मॉडल में बना रहे हैं कि जो कि जैसे हम यंत्र बना रहे हैं तो हमने अलग-अलग यंत्रा बनाकर उसको यूज कर लिया, तो किसी भी रीजन से घर में जो एनर्जी है उसको कैसे ट्रांसफॉर्म करना है हमने उसको आइडेंटिफाई कर लिया। चक्रास के लिए हमने यंत्र बना लिए तो चक्रास को कैसे ट्रांसफॉर्म करना है, नवग्रह के लिए यंत्र बनाए तो उसके हिसाब से उसे कैसे ट्रांसफॉर्म करना है। उसके बाद कोई भी एस्पेक्ट पर्टेनिंग टू जिसको कि हम बोलें कि लो एनर्जीज है, तो लक्ष्मी जी का वो उसको कर लिया कि भाई फाइनेंशियल एनर्जीज को कैसे बढ़ाना है, तो वो लक्ष्मी जी के बीज मंत्र के हिसाब से करा। कल फिर मैंने उसको देख रहा था, रमेश सर ने बोला, तो मैंने कहा सर चौसठ जो सिद्धियाँ हैं उसको आइडेंटिफाई करते हैं, तो वो चौसठ सिद्धियाँ जो है
चौसठ सिद्धियाँ या योगिनी, वो मैं समझा नहीं। चौसठ सिद्धियाँ या अष्ट सिद्धि नवनिधि, वो या
एक्चुअली योगिनी, योगिनी फर्क, हाँ, तो वो जो अष्ट सिद्धि जो है उसका बेसिस क्या था वो बेसिस मैंने इसमें डाला।
हम्म, Eight times eight, sixty four.
तो वो Basis जो था वो था अ आ इ ई उ ऊ करके वो ग्रिड बनता है पूरा, जिसको कि मैंने उसमें शेयर करा था।
Okay. हम्म।
और ब्राह्मी माहेश्वरी ये आठ शक्तियां थी।
Kumari.
तो वो जो आठ शक्तियां जो थी वो अ आ की डोमेन में अणिमा कहलाती थी, ई ई की उसमें लघिमा, उ ऊ की उसमें महिमा, ऐसे करके वो अष्ट सिद्धि के तौर पे डिस्क्रिप्शन था। तो अष्ट सिद्धि को जब अष्ट देवियों के साथ मैप करते हैं तो चौसठ देवी सिद्धियां आती हैं। तो मैं कल उसको कैसे मैंने बनाया, मैं कल वो उसको शेयर कर दूंगा, कि वो थ्योरी बहुत ज्यादा हो जाएगी, प्रैक्टिकल पार्ट नहीं होगा तो भी मजा नहीं आएगा पढ़ने में।
आप एक बताए थे तो एक व्हाट्सएप पे भिजवाते हैं, everything comes at the right time, ऐसा कुछ बोले थे ना अभी क्या? What was the right word? You have to wait for your turn.
हाँ, you have to wait for your turn. वो जो सही समय का इंतजार जो होता है वो that that really makes a change in the life.
जब
And ये तो मैं प्रैक्टिकली इतनी बार नोटिस करा है, मतलब मेरे को नहीं लगता, जैसे टर्म है पेशेंस, उसमें और ये आया भी इस बात के ऊपर था क्योंकि वो टर्म लिखा हुआ है उद्यम साहस धैर्यम बुद्धि शक्ति पराक्रम। तो एक सक्सेसफुल स्टार्टअप के लिए ये छह एलिमेंट्स होना बहुत एसेंशियल है। एंटरप्रेन्योरशिप नॉलेज, उद्यम, साहस is risk calculation, धैर्यम is patience, बुद्धि is creativity and innovation, उद्यम साहस धैर्यम बुद्धि, बुद्धि is distinction to distinguish, उद्यम साहस धैर्यम बुद्धि is distinction to distinguish, Shakti is creativity and innovation, and Parakram is understanding of life cycle. तो जहां पर भी ये छह होते हैं वहां पर व्यक्ति सफल होता है। तो बाकी सारे एलिमेंट तो समझ में आते थे। जब मैंने पेशेंस को देखा तो व्यक्ति का जो अप्रोच है, मान लीजिए किसी को सक्सेस नहीं मिल रही है तो वो अपने आप ही मतलब नेगेटिव जोन में जा रहा है। नो, उसको उस टाइम पर उन चीजों को आइडेंटिफाई करना चाहिए जो मिसिंग है। तो गैप एनालिसिस is something जो कि पेशेंटली व्यक्ति को उस टाइम पर करने से और उन गैप्स को रिमूव करने से, मतलब आज आप जो मॉडल मेरा देख रहे हैं, मैं यही सब्जेक्ट पिछले चार साल से पढ़ा रहा हूं सबको, हर तरीके के एज ग्रुप में पढ़ा रहा हूं।
हम्म।
जो चीजें चार साल पहले थी और आज है उनमें जमीन आसमान का फर्क हो गया। आने वाले टाइम में और कितना होगा that I not too sure, but ये इतनी सारी चीजें जो निकली वो सिर्फ इस वजह से निकली कि मैंने सिर्फ गैप एनालिसिस पे ही अपना फोकस करा। I thought since it is not the right time for me कि तो मुझे इस समय I have to religiously wait for my turn. जब मेरा नंबर आएगा तो दुनिया की कोई ताकत नहीं रोक पाएगी। तो मैंने मेरे पर्पस को ही डिफाइन कर दिया कि ठीक है मेरा नंबर कब तक आएगा, बोले जी 31 दिसंबर 2025 से पहले आएगा, क्योंकि तब तक मेरे पास वो सारी चीजें होनी चाहिए जो इस प्रोसेस को रिवर्स कर दे। तो दुनिया बोले कि हाँ इस देश के अंदर आयुर्वेद का जन्म ऐसे ही नहीं हुआ, यहाँ के लोगों के पास वो चीज है। तो ये एक पार्ट है। तो आने वाले टाइम में आप देखिएगा, ये ये वाला तो मेरा बहुत, मैं मतलब अपनी डॉटर को भी यही चीज बोलता हूँ कि आप हमेशा you should patiently wait for your turn. नहीं उसकी जॉब लग गई, इसका ये हो गया, उसका वो हो गया, मैंने कहा no nothing doing, way work on your gap analysis, work on your purely gap analysis, लेकिन patiently wait for your turn.
सब अच्छा हो गया।
ऐसा हो ही नहीं सकता कि ना हो। तो बड़ा इंटरेस्टिंग होता है।